चलिए देख लेते हैं। The peninsular plateau is a table land. क्या है? Peninsular plateau, इसको हिंदी में क्या बोलते हैं? प्रायद्वीपीय पठार। The peninsular plateau is a table land composed of the old crystalline igneous and metamorphic rock. जो प्रायद्वीपीय पठार है ये एक मेज की आकृति वाला स्थल है जो पुराने क्रिस्टलीय, आग्नेय तथा रूपांतरित शैलों से बना हुआ है। It was formed due to the breaking and drifting of the Gondwana land and thus making it is a part of oldest land mass. ये किससे बना है? गोंडवाना भूमि के टूटने से और अपवाह के कारण बना था तथा यही कारण है कि यह प्राचीनतम भूभाग का एक हिस्सा है। The plateau has broad and shallow valley and rounded hill. जो पठार का भाग है उसमें चौड़ी तथा छिछली बहुत घाटियां हैं, गोलाकार पहाड़ियां हैं, ठीक है। This plateau consist of two broad division, और ये जो प्लेट्यू है वो मुख्य भाग दो भाग में डिवाइड है, two broad division, namely central highland and the Deccan plateau. एक तो क्या है हमारा सेंट्रल हाईलैंड है, दूसरा Deccan plateau. The part central highland and the Deccan plateau दो पार्ट में डिवाइड है। The part of the peninsular plateau lying to the north of the Narmada river, जो प्रायद्वीपीय पठार का जो भाग है वो नर्मदा रिवर के नॉर्थ में है और covering a major area of the Malwa plateau, जो कि मालवा पठार का बहुत बड़ा भाग कवर किया हुआ है। इसको known as the central highland, और इसको हम सेंट्रल हाईलैंड या मध्य उच्च भूमि कहते हैं। Then the Vindhyan range is bounded by the Satpura range. जो विंध्यन की श्रृंखला है वो किससे घिरी हुई है? सतपुड़ा की श्रृंखला से साउथ में, and the Aravalli on the north west, और उत्तर पश्चिम में ये अरावली से घिरी हुई है Vindhyan range. The further westward, और ये आगे जाके वेस्टवर्ड मतलब पश्चिम की तरफ इनका जो फैलाव है वो ग्रेजुअली मर्ज, वो धीरे धीरे जाके उनमें मर्ज हो जाता है with the sandy and rocky desert of Rajasthan. Rajasthan का सैंड और रॉक वाला जो डेजर्ट है उसी के साथ धीरे धीरे जाके ये क्या होता है, मर्ज हो जाता है। The flow of means उसी में जाके गायब हो जाता है। The flow of the river draining this region, जो नदियां इस रीजन को सिंचित करती हैं वो कौन सी हैं? Chambal, Sindh and Betwa and Ken from south west to north east. यहाँ पे ये नदियाँ चंबल, सिंध, बेतवा, केन है, ये साउथ वेस्ट से यानी कि दक्षिण पश्चिम से नॉर्थ ईस्ट की तरफ रन करती हैं, दस इंडिकेटिंग the slope, और इस तरह से ये हमें क्या बताती हैं कि इनका स्लोप किस डायरेक्शन में है, ठीक है, जिधर स्लोप होगा उधर ही तो नदियां रन करती हैं। The central highland, जो मध्य हाईलैंड है, उच्चवाच है, are wider in the west. वो आ, क्या है, वेस्ट में यानी पश्चिम में चौड़ा है, but narrower in the east, लेकिन पूर्व की तरफ वो काफ़ी सकरा है। The eastward extension of this plateau are locally known as the Bundelkhand. पूरब की तरफ जो इन प्लेटू का, इन पठारों का विस्तार है वो उसको हम बुंदेलखंड और बघेलखंड कहते हैं। The Chota Nagpur plateau marks the further eastward extension. उसके आगे जो पूर्व की तरफ फैला है उनका उस वो छोटा नागपुर की पठार है। Drained by the Damodar river, और वो न, जो है जो छोटा नागपुर पठार ये किससे, वहाँ पे दामोदर रिवर से ये सिंचित होती हैं। The Deccan plateau is a triangular land mass. Deccan plateau एक तरह का ट्रायंगुलर लैंड मास है that lies to the south of the river Narmada, जो साउथ में नर्मदा रिवर से ले से नर्मदा रिवर तक है। The Satpura range flanks its broad base in the north. North में इसका जो ब्रॉड बेस है वहाँ वो किससे है, सतपुड़ा रेंज वहाँ पे है नॉर्थ में। While the Mahadev, the Kumaon hill and the Maikal range from its eastern extension, जबकि इसकी जो इसका जो पूर्वी फैलाव है वहाँ पे कौन, महादेव, कैमूर और मैकाल रेंज है। The Deccan plateau is higher in the west and slopes gently eastward. जो दक्षिण हमारा दक्षिण का पठार है वो क्या है, पश्चिम में वो हायर है मतलब ऊंचा है, and gently slopes towards east eastward, और ये पूर्व की तरफ धीरे धीरे क्या है, स्लोप ढलान हुआ है इसका। An extension of the plateau, in plateau का जो फैलाव है is also visible in the north east. North मतलब उत्तर पूर्व में भी इसका फैलाव दिखता है। लोकली उसको क्या बोलते हैं, लोकली नोन एज मेघालय, मेघ मेघालय, जिसको पूर्व में लोकली क्या किससे, मेघालय के नाम से जानते हैं। Karbi Anglong plateau, Meghalaya Karbi Anglong plateau के नाम से जानते हैं। एंड नॉर्थ कचर हिल, और नॉर्थ कचर हिल के नाम से। It is separated by a fault from Chota Nagpur plateau, और छोटा नागपुर प्लेट्यू से ये एक फॉल्ट, एक भ्रंश के द्वारा ये सेपरेट हो गई है, अलग हो गई है। Three prominent hill range from the west to east are the, इस तरह से पश्चिम से लेके पूर्व की तरफ इनकी तीन रेंजेज हैं इन प्लेट्यूज की, वो कौन कौन सी हैं, गारो, खासी और Jaintia hill. The Western Ghat and the Eastern Ghat The Western Ghat and the Eastern Ghat mark the western and eastern edge of the Deccan Plateau respectively. Paschim Ghat and पूर्वी घाट, ये दोनों दोनों कहाँ पे? दक्षिण के पठार का जो पूर्वी और पश्चिमी सिरे पर ये क्रमशः पूर्वी और पश्चिमी घाट स्थित हैं। Western Ghat lie parallel to the east western coast. जो पश्चिमी घाट है वो पश्चिमी तट के समानांतर स्थित है। They are continuous and can be crossed through passage only. वह क्या है? कंटिन्यूअस यानी सतत है तथा उन्हें केवल दर्रों के द्वारा ही पार किया जा सकता है। Then locate the Thal, Bhor and Pal Ghat in the physical map of India. ये आपका काम है कि जो इंडिया का फिजिकल मैप लीजिए और उसमें देखिए कि थाल घाट, भोर घाट तथा पाल घाट कहाँ पे है। The Western Ghat are higher than the Eastern Ghat. जो पश्चिमी घाट वो पूर्वी घाट की अपेक्षा काफ़ी ऊंचा है। द ईस्टर्न घाट स्ट्रेचेस काफ़ी ऊंचा है। The average elevation is 900 to 1600 kilometre. इनकी जो एवरेज ऊंचाई है वो 900 से 16 मीटर की है as against 600 metre of the Eastern Ghat. यानी कि जो पूर्वी घाट है वो 6 मीटर की औसत ऊंचाई की तुलना में जो पश्चिमी घाट है वो 900 से 1600 मीटर की मीटर है। तो यानी पूर्वी घाट जो है वो ढलान में है और जो पश्चिमी है वो काफ़ी ऊंचा है। The Eastern Ghat stretches from the Mahanadi valley to the Nilgiri in the south. जो पूर्वी घाट का विस्तार है वो महानदी घाटी से दक्षिण में नीलगिरी तक है। The Eastern Ghats are discontinuous and irregular and dissect by river draining into the Bay of Bengal. जो ईस्टर्न घाट है, पूर्वी घाट है, वो डिसकंटिन्यूअस है यानी वो सतत नहीं है, ये अनियमित है और बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियों ने इनको क्या किया है, काट दिया है, डिसेक्ट हो गई हैं बाय रिवर्स, जो कि बंगाल की खाड़ी में जाके जो नदियाँ गिर रही हैं उन्हें उन्होंने इसको काट दिया। The Western Ghat cause orographic rain by facing the rain bearing moist wind to rise along the western slope of the Ghats. जो पश्चिमी घाट हैं वो पर वहाँ पे क्या है, पर्वतीय वर्षा होती है और ये वर्षा घाट के पश्चिमी ढाल पर आर्द्र हवा के टकरा कर ऊपर उठने के कारण होती है।
The Western Ghat are known by different local name. जो वेस्टर्न घाट है उसको बहुत सारे लोकल नेम से जाना जाता है। The height of the Western Ghat progressively increases from north to south. जब हम नॉर्थ से साउथ की तरफ जाते हैं तो जो हमारा वेस्टर्न घाट है उसकी हाइट जो है क्या करती है, वो बढ़ती जाती है। नॉर्थ में यानी हाइट कम है और साउथ में जाते जाते हाइट इसकी बढ़ती जाती है। The highest peak include the Anaimudi and the Doddabetta. जो इनकी हाईएस्ट पीक है वो कौन सी है? अनाईमुडी जो कि दो हज़ार छः सौ पंचानवे मीटर है और डोडा बेटा जो कि दो हज़ार छः सौ सैंतीस मीटर है। महा महेंद्रगिरी एक हज़ार पाँच सौ एक metre, the highest peak in the Eastern Ghat. Eastern Ghat में जो महा महेंद्रगिरी है वो सबसे ज़्यादा ऊंचाई वाला है और वो एक हज़ार पाँच सौ एक मीटर की ऊंचाई वाला है। Shevaroy Hills and the Javadi Hill are located in the south east of the Eastern Ghat. Eastern Ghat का जो दक्षिण पूर्व वाला एरिया है वहाँ पे कौन सी हिल है? साबेरी हिल और जावेदी हिल है। Locate the famous hill station of Udhagamandalam. Udhagamandalam का कुछ जो फेमस हिल स्टेशन है उसको लोकेट करिए मैप में, जिसको पॉपुलरली नोन एज ऊटी और कोदई कैनाल के नाम से जाना जाता है वहाँ पे। One of the distinct feature of the peninsular plateau, जो हमारा प्रायद्वीपीय पठार है उसका जो एक महत्वपूर्ण फीचर है, डिस्टिंक्ट फीचर है, वो क्या है कि ब्लैक सॉइल आर एरिया, वहाँ पे जो सॉइल है वो ब्लैक है और नोन उसको हम डेक्कन ट्रैप बोलते हैं। ठीक है, उस एरिया को हम क्या बोलते हैं, वहाँ की सॉइल ब्लैक है और उसको क्या बोलते हैं, Deccan trap. This is of volcanic origin. ये किसकी बनी है? वॉल्केनिक ओरिजिन की है। ज्वाला, इनकी उत्पत्ति ज्वालामुखी वाली उत्पत्ति है। हेंस इस प्रकार द रॉक आर इग्नियस, और वहाँ की जो रॉक है इसलिए कौन सी है? इग्नियस है, यानी वहाँ की आग्नेय शैलें हैं। एक्चुअली वास्तव में these rocks have denuded over time and are responsible for the formation of black soil. वास्तव में क्या हुआ, इन शैलों का जो समय के साथ बहुत बार अपरदन हुआ, जिसकी वजह से काली मिट्टी का यहाँ पे निर्माण हुआ है। The Aravalli hill lie on the western and north western margin. जो अरावली हिल है, अरावली पर्वत है, पहाड़ियाँ हैं, वो प्रायद्वीपीय पठार के पश्चिमी margin of the peninsular plateau, वो जो अरावली की पहाड़ियाँ हैं वो प्रायद्वीपीय पठार के पश्चिम और उत्तरी पश्चिम किनारे पर स्थित हैं। These are highly eroded, ये क्या है, बहुत अधिक अपरदित and are bound to as and are found as broken hill, और इनमें बहुत सारी खंडित ब्रोकन टूटी हुई पहाड़ियाँ हैं। They extend from Gujarat to Delhi in south west north west direction. ये साउथ वेस्ट से लेके यानी कि दक्षिण पश्चिम से लेके उत्तर पूर्व में यानी दिल्ली में दक्षिण पश्चिम से लेके उत्तर सॉरी गुजरात में दक्षिण पश्चिम से लेके उत्तर, उत्तर पूर्व में ये दिल्ली तक फैली हुई हैं। Then next one is the Indian desert यानी कि भारतीय मरुस्थल। Indian desert lies towards the western margin of the Aravalli hill. जो अरावली पहाड़ी का के पश्चिम किनारे का जो थार का मरुस पश्चिम किनारे पर ये थार का मरुस्थल स्थित है। It is undulating sandy plain covered with sand dunes. ये बालू के टी बालुओं से ढका हुआ एक तरंगित मैदान है, ठीक है, सैंडी प्लेन है, सैंड ड्यून से ढका हुआ। This region receives very low rainfall. ये जो क्षेत्र है यहाँ पे रेनफॉल काफ़ी कम होता है, अबाउट 150 मिलीमीटर से भी कम per year. It has arid climate. यहाँ की जो क्लाइमेट है, जलवायु है, वो काफ़ी शुष्क है। And the rainy and with low vegetation cover, और यहाँ पे जो वनस्पतियाँ हैं वो भी काफ़ी कम हैं। Disappear into the sand as they do not have enough sorry vegetation काफ़ी कम। Streams appear during the rainy season soon after they disappear into the sand as they do not have enough water to reach the sea. जो स्ट्रीम्स है वो रेनी सीजन में क्या है, अपीयर केवल रेनी सीजन में, मानी कि जब बारिश का मौसम होता है तभी वहाँ पे स्ट्रीम दिखाई देती हैं। सून जल्द ही आफ्टर दे डिसअपियर, और जल्द ही वो गायब हो जाती हैं इनटू सैंड, सैंड में बालुओं में। They do not have enough water to reach the sea, उनके पास बहुत ज़्यादा पानी नहीं होता सी कि वो सी तक पहुँचे। Luni is the only large river in this region, और इस रेगिस्तानी क्षेत्र में एक ही नदी है, वो कौन सी है, Luni river.
The plain along the Bay of Bengal are wide and level. यहाँ पे जो प्लेन है वो बे ऑफ बंगाल में वो काफ़ी चौड़ी है और समतल है। इन द नदर्न पार्ट, उत्तरी पार्ट में क्या है क्षेत्र में, it is referred to as the northern Sarkar. उत्तरी क्षेत्र में इसको नदर, नदर्न सरकार या उत्तरी सरकार कहा जाता है। While the southern part is known as the Coromandel coast, जबकि जो दक्षिणी भाग है उसको कोरोमंडल तट के नाम से जाना जाता है। Large rivers such as the Mahanadi, Godavari, Krishna and the Kaveri have formed extensive delta on this coast. जो नदियां हैं, बड़ी बड़ी नदियां जैसे महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, ये इस तट पर विशाल डेल्टा का निर्माण करती हैं। Lake Chilka is an important feature along the eastern coast. और इस चिल्का लेक जो है वो उसके पूर्वी तट पर स्थित एक महत्वपूर्ण भूलक्षण है, ठीक है, यानी कि इम्पोर्टेंट फीचर है। Chilka lake is the largest salt water lake. खारे पानी की ये सबसे बड़ी लेक है इंडिया में। It lies in the state of, ये चिल्का लेक कहाँ पे है? उड़ीसा में है और south of the Mahanadi delta, Mahanadi delta के पश्चिम में, सॉरी दक्षिण में है ये। Then the last point is the islands. अब क्या है? Islands मीन्स द्वीप समूह। You have already seen that, आपने पहले ही देख लिया है that India has a vast mainland. India का जो मेनलैंड है वो मुख्य स्थल है, वो काफ़ी विशाल है। ये हम पहले से ही अभी इतना देर से हम यही पढ़ते आ रहे हैं कि ठीक है, India has a vast mainland. Beside this, इसके अलावा the country has two groups of island. हमारी कंट्री के पास दो आइलैंड ग्रुप भी हैं, द्वीप समूह हैं। Can you identify these island group? क्या आप इस आइलैंड ग्रुप को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, पहचान सकते हैं? Locate the Lakshadweep island group lying close to the Malabar coast of Kerala. Map में आप लोकेट करिए कि जो लक्षद्वीप आइलैंड है वो कहाँ है, जो कि मलाबार कोस्ट है वहाँ केरला के पास, वहाँ पे है। This group of island is composed of small coral island. और जो ये लक्षद्वीप आइलैंड है ये किससे मिलके बना है? कोरल से, छोटे छोटे प्रवालों से मिलके बना हुआ है। कोरल तो आप सब जान रहे होंगे ना, प्रवाल इसको बोलते हैं हिंदी में।
Earlier they were known as Lakka, Lak, sorry, Laccadive, Minicoy and Amindive. पहले इसको क्या बोला जाता था? लक्कादीव, मिनिकाय और एमीन दीव के नाम से जाना जाता था। In 1973 these were named as Lakshadweep. 1973 में इसको इनका नाम लक्षद्वीप रखा गया। It covers small area of 32 square kilometre और इसमें जो ये एरिया कवर किया है वो कितना है? 32 स्क्वायर किलोमीटर एरिया ये कवर किया हुआ है, यानी इतने एरिया में फैला हुआ है। कवराटी कितने एरिया में फैला हुआ है? 32 वर्ग स्क्वायर किलोमीटर में। Kavaratti island is the administrative headquarter headquarter of the Lakshadweep. जो कावारत्ती द्वीप है वो लक्षद्वीप का प्रशासनिक मुख्यालय है। This island group has great diversity of flora and fauna. और जो ये आइलैंड ग्रुप है, ये जो द्वीप समूह है, यहाँ पे बहुत सारे पौधों और जंतुओं के बहुत सारे प्रकार पाए जाते हैं। पिटली Pitti island which is uninhabited has a bird sanctuary. जो यहाँ पे एक पिट्टी द्वीप है, वहाँ पे मनुष्य का निवास नहीं है, वहाँ एक पक्षी अभयारण्य है, बर्ड सेंचुरी है। Now you see the elongated chain of island locate in the Bay of Bengal extending from north to south. अब आप क्या देखेंगे कि बंगाल की खाड़ी में उत्तर से दक्षिण की तरफ फैले द्वीप की एक श्रृंखला है। ठीक है, these are Andaman and Nicobar island. ये क्या है? अंडमान और निकोबार द्वीप समूह है। They are bigger in size and are more numerous and scattered. ये आकार में बड़े हैं और मोर न्यूमेरस एंड स्कैटर्ड, ये आकार में बड़े संख्या में बहुत सारे और बिखरे हुए हैं। क्या है? स्कैटर्ड हैं, ठीक है, बिखरे हुए हैं। The entire group of island is divided into two broad category. पूरे जो आइलैंड है उसको दो कैटेगरी में बांटा गया है। इन नॉर्थ अंडमान, नॉर्थ में क्या है? Andaman in the north and Nicobar in the south. दक्षिण में जो है वो निकोबार है और उत्तर में क्या है? अंडमान है। इट इज बिलीव दैट, ऐसा माना जाता है कि these island are an elevated portion of submarine mountain, कि जो ये आइलैंड है वो क्या है? एलिवेटेड पोर्शन ऑफ उठे हुए भाग है, किसके? एक माउंटेन के उठे हुए भाग हैं ये।
और ये सबमराइन है, मीन्स आधे ढके हैं, आधे पानी से बाहर हैं, आधे अंदर है, सबमराइन है। These island group are of great strategic importance for the country. और ये जो महाद्वीप के ग्रुप हैं इनका हमारी कंट्री के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही महत्वपूर्ण है ये हमारी कंट्री के लिए। There is great diversity of flora and fauna in this group of island too. और इस आइलैंड ग्रुप में, इस द्वीप समूह ग्रुप में भी जो फ्लोरा और फाना के यानी कि पौधे और जंतुओं के भी बहुत सारे विविध प्रजातियां हैं इसमें। These islands lie close to equator and experience equatorial climate and has thick forest cover. ये जो द्वीप है ये विषुवत रेखा के समीप स्थित है, इसलिए यहाँ की जलवायु जो है वो विषुवतीय है तथा यह घने जंगल से भरा हुआ है। यहाँ पे जो जंगल है वो काफ़ी बहुत थिक फॉरेस्ट है यहाँ पे। इंडिया के पास only active volcano is found in Barren Island in Andaman and Nicobar island group. एक इंडिया के पास एक एक्टिव वॉल्केनो है जो कहाँ पे है, अंडमान निकोबार आइलैंड में है। A detailed account of the different physiographic unit highlights the unique feature of each region. विभिन्न भू आकृतियों और भूभागों का जो विस्तृत विवरण प्रत्येक विभाग की विशेषता को स्पष्ट कर रहा है। ठीक है, it would however be clear that each region complement the other and make the country richer in its natural resource. यह स्पष्ट है कि ये विभाग एक दूसरे के पूरक है, देश के प्राकृतिक संसाधनों में समृद्ध बनाते हैं। ठीक है, एंड एक दूसरे के पूरक हैं। The mountain are the major source of water and forest wealth. जो पर्वत है वो वाटर के मुख्य सोर्स हैं और फॉरेस्ट वेल्थ के लिए भी वो काफ़ी अच्छे सोर्स हैं। The Nothern Plain are the granaries of the country. जो उत्तरी मैदान है वहाँ पे क्या है, ग्रेनरी है पूरी कंट्री की हमारे, वो उत्तरी मैदान क्या है, ग्रेनरी है, यानी कि अन्न भंडार है। ग्रेन मीन्स अनाज होता है ना। They provide the base for early civilization. और यहाँ पे जो है वो जो हमारा अर्ली यानी प्राचीन सभ्यता का विकास है उसको यहीं पे आधार मिला। They provide the base for early civilization. The plateau is a store house of mineral. जो प्लेटू है, पठार है, वो मिनरल के से भरे हुए हैं, यानी वो इसलिए उनको मिनरल का स्टोर हाउस कहा जाता है। Which has played a crucial role in the in the industrialization of the country. और इस तरह से हमारी कंट्री के औद्योगिकी औद्योगिकीकरण में उनका एक बहुत बड़ा रोल है इन मिनरल्स का। The coastal region and island group provide site for fishing and port activities. ये जो कोस्टल रेंज है, तटीय क्षेत्र हैं और आईली आइलैंड ग्रुप हैं, यानी कि द्वीप द्वीप वाले क्षेत्र हैं, वो हमें साइट प्रदान करते हैं कि हम फिशिंग कर सकें और पोर्ट एक्टिविटी के लिए, ठीक है। Thus the diverse physical feature of the land have immense future possibility of development. इस तरह से जो हमारे देश की विविध भौतिक आकृतियां हैं वो भविष्य में विकास की अनेक संभावनाएं प्रदान करती हैं। तो आज ये चैप्टर फिनिश हो गया, ये चैप्टर सेकंड था, ठीक है गाइस। तो आज हमने चैप्टर सेकंड भी देख लिया, ये कंप्लीट हो गया है physical feature of India. Thank you guys, thank you for watching.